Subscribe करें Daily Kahaniya channel को और बेल आइकॉन को दबाएं ताकि लेटेस्ट कहानियों के वीडियोस आप तक पहुंच सके। हम इस वीडियो में pencil और eraser की kahani देखेंगे। एक दफ़ा पेंसिल ने eraser से माफ़ी मांगी तो eraser ने पूछा, किस लिए, तुमने तो कुछ भी बुरा नहीं किया। तो पेंसिल ने कहा, मुझे माफ़ कर दो, तुम्हें बार बार तकलीफ़ होती है मेरी वजह से। मुझसे जब भी गलती होती है तुम हमेशा तैयार रहते हो उस गलती को मिटाने के लिए, मगर जब जब तुम मेरी गलती को मिटाते हो तुम अपने आप को तकलीफ़ देते हो और छोटे होते जाते हो बार बार। तो eraser ने कहा, ये सच है, पर मुझे इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तुम देखो, मुझे बनाया है सिर्फ तुम्हारी मदद करने के लिए। जब भी तुमसे गलती होगी मैं तुम्हारी मदद करूँगा। मुझे पता है कि मैं चला जाऊँगा एक दिन और तुम्हें किसी और के साथ बदल दिया जाएगा। मैं खुश हूँ अपने इस काम से, तो बराए करम मेरे बारे में सोचना छोड़ दो। मुझे नफ़रत है तुम्हें उदास देखने से। इस वीडियो से हमें ये सबक मिलता है जो बहुत कुछ सिखाता है। वालिदैन भी eraser की तरह होते हैं और उनके बच्चे पेंसिल। वो हमेशा अपने बच्चों के गलतियों को मिटाने की कोशिश में रहते हैं। कभी-कभी उस राह में उन्हें बहुत तकलीफ़ होती है और वो छोटे हो जाते हैं। आखिर उनके बच्चे एक नया शख्स ढूंढ लेते हैं बीवी की शक्ल में, पर वालिदैन हमेशा खुश रहते हैं जो उन्होंने अपने बच्चों के लिए किया होता है, और वो हमेशा नफ़रत करते हैं अपने बच्चों को किसी के लिए परेशान देखकर और उदास देखकर। ख्याल रखो अपने वालिदैन का, मेहरबानी करके उनके साथ अच्छा सलूक करें और सबसे अहम बात, उनसे मोहब्बत करें।